तो हेलो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग? स्वागत है एक बार फिर से आप सभी लोगों का आपके अपने YouTube channel Abhipsa Education For Excellence के इस ऑनलाइन क्लासेस पर। तो बच्चों, जैसे कि आप सभी लोगों को मालूम है कि भैया हम लोग तो बात कर रहे हैं परीक्षा पर अंतिम प्रहार करना, और परीक्षा के अंतिम प्रहार के Lecture नंबर 8 में मैंने अभी तक आपको 1 से लेकर अध्याय 16 तक जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते थे सब क्वेश्चन को करा दिए हैं। उसके सॉल्यूशन भी मैंने आपको पीडीएफ के फॉर्म में दे दिया, वीडियो भी मैंने आपको पहले से देकर रखा हुआ था। और आज की इस क्लास में जैसे कि मैंने आपको स्ट्रेटेजी वाले क्लास में बताया था कि 9 तारीख को, 9 तारीख को सुबह उठकर एकदम फ्रेश माइंड से आपको पहले करना है रिवीजन। क्या करोगे बच्चों आज की इस डेट में आप क्या करोगे, पहले तो करोगे रिवीजन। जब रिवीजन कर लोगे ना उसके बाद समय बच जाएगा, समय बच जाएगा तो आपको करना है जो चैप्टर बच गया उसकी तैयारी। उसके बाद, उसके बाद नाइट में बैठकर मस्त आराम से 6 बजे के बाद बैठकर आपको सैंपल पेपर को सॉल्व करना है। और आज वह घड़ी आ चुकी है जहां पर आज मैं आप लोगों को सैंपल पेपर के बारे में भैया बताने वाला हूं। एक ऑलरेडी सैंपल पेपर के बारे में मैंने आपको बता दिया है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को मैंने बता दिया था। जरूरी नहीं बच्चों कि यही क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। मैं बस आपको लिखने का फॉर्मेट एक बार और सिखाने वाला हूं, चूंकि एक बार और सिखा चुका हूं, उस वाले सैंपल पेपर को भी आप जाकर देख सकते हो। अच्छे अच्छे क्वेश्चन मैंने वहां पर करा दिए। आज की इस क्लास में वापस से मैं आपको एक सैंपल पेपर कराने वाला हूं और ये अंतिम प्रहार का लास्ट वीडियो होने वाला है। तो बच्चों आ जाइए मेरे साथ, जुड़ जाइए और आज की इस बेहतरीन खूबसूरत क्लास को बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। देखिए बच्चों, तो अंतिम प्रहार का ये लास्ट क्लास होने वाला है। Lecture नंबर 10 नहीं है, Lecture नंबर 9 है। Lecture नंबर 9 है। Lecture नंबर 9 में सैंपल पेपर के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं। तो बच्चों वह घड़ी आ चुकी है, अब यहां पर लेने वाले हो आप लोग स्क्रीनशॉट। फटाफट स्क्रीनशॉट ले लेना जो जो मैं यहां पर क्वेश्चन कराने वाला हूं। मैं क्वेश्चन का आंसर आपको नहीं बताऊंगा बच्चों, क्यों? क्योंकि भैया मैंने उसी क्वेश्चन को यहां पर लिया हुआ है जो आपने तैयारी करके रखा हुआ है, जो मैंने मिशन 2023 में करा चुका हूं भैया, तो उसी क्वेश्चन को यहां पर रखा हुआ, तो बार-बार फिर उसी क्वेश्चन को क्यों करेंगे। अब हर एक क्वेश्चन का आंसर आपको देना। अगर बिल्कुल आपने ईमानदारी पूर्वक मेरे सारे वीडियोस को अच्छे से देखे होंगे तो हर एक क्वेश्चन का आंसर आप यहां पर बता पाओगे। एक क्वेश्चन भी बाहर से नहीं आया है, एक क्वेश्चन भी मैंने बाहर से नहीं लिया है। हर एक क्वेश्चन जो है, जो यूट्यूब सीरीज के अंतर्गत जो हमने मिशन 2023 चलाया था, वहीं से क्वेश्चन यहां पर आया हुआ है। ठीक है बच्चों, एक भी क्वेश्चन बाहर से नहीं आया है। तो देखिए सैंपल पेपर, सैंपल पेपर में देखेंगे, पहली बात तो आप जब अपने क्वेश्चन पेपर को ओपन करते हो तो बहुत से लंबा चौड़ा आपको एक पेज में इंस्ट्रक्शन दिखता है। वह इंस्ट्रक्शन क्या होता है, ये सैंपल पेपर फर्स्ट नंबर में मैंने आपको बता दिया है। सैंपल नंबर 2 में, सैंपल पेपर के सेकंड क्लास में यानी कि 2 नंबर के पेपर में मैं आज आपको वापस से इंस्ट्रक्शन वगैरह कुछ भी नहीं बताने वाला हूं भैया। सीधा सीधा हम अपने क्वेश्चन की ओर बढ़ना चाहेंगे। और आपको पता है कि पहला नंबर का जो क्वेश्चन होता है उसमें तीन पार्ट होते हैं, तीन पार्ट होते हैं। तो पहला नंबर का क्वेश्चन का पहला पार्ट आ चुका है जो कि आपको दिख रहा है, सही विकल्प चुनकर लिखिए। सैंपल पेपर नंबर टू होने वाला बच्चों, टू होने वाला है, ठीक है। पहला नंबर के बारे में हमने ऑलरेडी पहले बहुत पहले बात कर लिया था, ठीक है बच्चों। अब देखो सर प्रश्न क्रमांक एक जो बोला गया है इसमें खंड ए में क्या बोला गया कि सही विकल्प चुनकर लिखे। अब यहां पर लिखने का तरीका क्या होता है, कई बच्चे क्या करेंगे सभी प्रश्न को लिखेंगे फिर उसके आंसर को लिखेंगे, ये लिखने का गलत तरीका होता है बच्चों। आपको एक भी क्वेश्चन, एक भी क्वेश्चन को नहीं उतारना है, केवल आपको हल लिखना है, सोल्यूशन को लिखना है। सर लिखेंगे कैसे, देखो पहला नंबर का प्रश्न दिया गया है कि बहुपद एक्स स्क्वायर प्लस एक्स माइनस ट्वेल्व के शून्यकों का योगफल होगा। चार ऑप्शन दिए गए, इन चारों ऑप्शन में से एक ऑप्शन आपका सही है। सर कौन सा ऑप्शन सही है और कैसे लिखेंगे, अब देखो ये आपका क्वेश्चन पेपर है, पहला नंबर का क्वेश्चन आपको ये दिया गया। अब मान लेते हैं कि आपका आंसर शीट आ चुका है, ये क्या आपका आंसर शीट है क्या बच्चों? सर ये हमारा आंसर शीट है। अब इसको लिखेंगे कैसे, मुद्दा ये है सर। तो देखो आपको पहली बात तो एक ही कलर का यूज करना है, पेन जब यूज करोगे तो एक ही कलर का यूज करोगे, चाहे तो वो नीला हो या फिर चाहे तो वो ब्लैक हो, ठीक है बच्चों। अब वह पेन भी कैसा होना चाहिए सर, डॉट पेन होना चाहिए। कैसा? डॉट पेन, जेल पेन बिल्कुल यूज नहीं करोगे, जेल पेन अगर यूज किए तो आपका आंसर शीट ही चेक नहीं होगा, ठीक है। एक कलर का यूज करना वो भी डॉट पेन, ठीक है बच्चों। अब देखो सर इसको लिखेंगे कैसे, देखो यहां पर बच्चों प्रश्न क्रमांक पहला का हम खंड ए का उत्तर जा, देने जा रहे हैं, तो इसको लिखेंगे कैसे। देखो यहां पर ये मान लो कि आपका आंसर शीट है एकदम बीच में। देखो पहली बात तो ये आपका आंसर शीट होता है ना, तो आंसर शीट के आप दोनों साइड, अगर आपके दोनों साइड मार्जिन नहीं बना हुआ है तो दोनों साइड आप ऐसा मार्जिन खींच लोगे। ये देखो मार्जिन, ठीक है, आ जाओ देखो बिल्कुल, चलो ये ऐसा आप ना मार्जिन खींच लोगे, दोनों साइड खींच देना है। आपकी कॉपी अच्छी लगनी चाहिए भैया, कॉपी अच्छी लगनी चाहिए, भले आपको यहां पर सप्लीमेंट्री के ऊपर सप्लीमेंट्री लेना ही क्यों ना पड़ जाए। ये ऐसा आप स्केल से एक मार्जिन इधर खींचोगे और एक मार्जिन आप किस साइड खींचोगे, इस साइड खींचोगे, एकदम अच्छे से देख लो, ठीक है। अगर मार्जिन नहीं बना रहा तब के केस में, अगर बना रहा तो आपको खींचने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अब ये आपका आंसर शीट जैसे लग रहा है, अब ये आपका आंसर शीट जैसे लग रहा है। सबसे ऊपर में क्या लिखोगे बच्चों, अब देखो यहां पर हमें क्या लिखना है सर, हम उत्तर क्रमांक एक लिखेंगे। तो यहां पर एकदम अच्छे से राइटिंग बना के लिखोगे। रिप्रेजेंट करने का तरीका आपका बेहतरीन होना चाहिए, चेक करने वाले को लगना चाहिए कि मैं टॉपर का कॉपी चेक कर रहा हूं, टॉपर के कॉपी का चेक कर रहा हूं, Abhipsa का स्टूडेंट है ये कहलाना चाहिए, बिल्कुल उसको पता चल जाना चाहिए कि Abhipsa का ही स्टूडेंट है जो ऐसी राइटिंग बनाकर ऐसा रिप्रेजेंट करके लिख रहा है। तो बच्चों उत्तर क्रमांक यहां पर चिपकाओगे एक, उत्तर क्रमांक सर एक चिपकाया। अब उत्तर क्रमांक यानी कि अगर बात करूं प्रश्न क्रमांक एक में तीन खंड होते हैं, तो पहले खंड का हम उत्तर दे रहा है, तो यहां पर ब्रैकेट में चिपका दो खंड अ, खंड अ लिख दो, क्या दिक्कत है सर, खंड ए लिख दिए, खंड अ लिख दिए, ठीक है। अब उसके बाद क्या करो पता है, उसके बाद क्या करो, एक लाइन ऐसे इसको हाईलाइट कर दो।
यहां पर देखो ये मैंने सर एक लाइन बना दिया। ऐसा करने से क्या होता है, ये जो लाइन खींचो ना वो आपको बिल्कुल चेक करने वाले को दिख गया, भैया गलती से वो भूल ना जाए। अगर आपने छोटा सा लिखा या फिर इसको लाइन नहीं बनाया, अगर ये गलती से उसको दिखा नहीं, चेक करने वाले को दिखा नहीं, तो ये क्वेश्चन आपका, आपका जो उत्तर है वो चेक ही नहीं होगा, आपको उतने उत्तर पुस्तिका को खुलवाना पड़ जाएगा। भैया तो मैंने सबका क्वेश्चन को सॉल्व करके आया लेकिन वो चेक किया ही नहीं है, तो इसके लिए आपको खुलवाना पड़ जाएगा, आपके लिए पैसा देना पड़ जाएगा। उससे अच्छा ना एकदम ऐसे लिख दो, उसको हाईलाइट कर दो कि भैया ये है हमारा उत्तर क्रमांक एक, जिसका हम खंड अ का उत्तर देने जा रहे हैं। अब इस क्वेश्चन को पढ़ो, समझो और इसको सॉल्व कहां पर करोगे, तो उत्तर पुस्तिका के सबसे लास्ट वाले पेज में आप क्या करोगे, रफ वर्क करोगे, ऊपर में ही लिख देना रफ वर्क का, और जैसे ही एग्जाम आपका खत्म हो जाएगा तो एक लाइन से ऐसे उसको काट देना है। तो इस क्वेश्चन को आप कहां पर सॉल्व करोगे बच्चों, रफ में सॉल्व करोगे। देखो अब इसमें कोई भी स्टेप वगैरह आपको फॉलो नहीं करना है, क्योंकि ये ऑब्जेक्टिव आपका क्वेश्चन है, आपको यहां पर केवल आंसर को लिखना है, ठीक है। तो क्या करते हैं कि बहुपदों की शून्यकों का योगफल निकालने के लिए हम क्या करते हैं बच्चों, पहली बात तो जो बहुपद दिया गया होता है उसकी तुलना मानक बहुपद से करते हैं, जो कि देखो मैं इसको रफ में आपको हल करके बता रहा हूं ना, आप जाएंगे अपने उत्तर पुस्तिका के रफ में, उसमें वो हल करेंगे इसको, ठीक है। तो क्या करेंगे, इसकी तुलना हम करते हैं मानक बहुपद से ए इस A X square plus B X plus C से करते हैं, ठीक है बच्चों। अब देखो यहां पर देखो एक्स स्क्वायर, तो यहां पर भी एक्स स्क्वायर है, एक ही जगह यहां पर कुछ नहीं दिख रहा, मतलब कि सर एक है, तो ए बराबर सर यहां पर हुआ एक, बी बराबर यहां पर आपको फिर दिख रहेगा, क्या दिखेगा सर, एक दिखेगा, और सी बराबर सर हमें दिख जाएगा ऋण का बारह दिख चुका। तुलना कैसे करते हैं हर चीज आपको अच्छे से पता है, हर चीज आपको अच्छे से पता है, बहुत सपोर्ट किया आप लोगों ने, अपने हर एक वीडियो को बहुत बेहतरीन तरीके से देख लिया, सीख लिया है, ठीक है बच्चों। तुलना करके हमने ए बी सी का मान सर निकाल दिया, ए बी सी का सर हमने मान निकाल दिया, ठीक है। अब देखो हमें तो निकालना शून्यकों का योगफल, तो शून्यकों का योगफल का सर फार्मूला होता है माइनस बी अपॉन ए, ठीक है बच्चों। माइनस चिन्ह चिपका है, बी का मान तो बी का मान क्या दिया था, एक दिया था, तो यहां पर आ जाएगा एक, ठीक है। ए का मान, ए का मान निकालने एक, तो इसको सॉल्व करेंगे तो नीचे के एक को लिखने की जरूरत नहीं होती है, तो हमारा उत्तर आया ऋण का एक। क्या आया बच्चों, ऋण का एक आया। इस तरह से बिना स्टेप फॉलो करे एकदम एकदम जल्दी जल्दी फटाफट फटाफट हल करना है। कई बच्चे ऐसे होते हैं कि इसको लिखते तक नहीं है भैया, उसको तो यहां पर फॉर्मूला ही पता है माइनस बी अपॉन ए, तो दूसरे वाले पद को देख लिया, यहां पर, यहां पर क्या दिख रहा है सर, एक दिख रहा है, और यहां पर पहला वाला दिख रहा है ए, ए का मान यानी कि यानी कि माइनस बी अपॉन ए, तो क्या किया उन्होंने डायरेक्टली माइंड में, माइंड में ही उन्होंने कैलकुलेट कर दिया, इतना लंबा चौड़ा उसको लिखने की जरूरत नहीं पड़ी। तीन सेकेंड, तीन सेकेंड में इसका आप आंसर दे सकते हो। बस प्रैक्टिस जरूरत है तो ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करने की, जितना ज्यादा प्रैक्टिस करोगे उतने कम समय में आप क्वेश्चन को सॉल्व कर पाओगे, ठीक है। चलिए तो हमारा जो आंसर आया बच्चों वो क्या आया, ऋण एक आया। अब ऋण एक कौन से ऑप्शन में है, तो ऑप्शन को ढूंढते तो पहला ही ऑप्शन दिख गया ऋण एक का है, तो इसको लिखेंगे कैसे, ये पूरा नहीं लिखना आपको, पूरा नहीं लिखना है, नई क्वेश्चन नहीं उतारना है, तो उसको लिखेंगे कैसे। देखो पहला नंबर का था ना ये, तो देखो मैं अलग अलग कलर यूज कर सकता हूं, लेकिन आप एक ही कलर यूज करेंगे, एक ही कलर यूज करेंगे, बार बार बोल रहा हूं इस बात को, ठीक है। चलिए सर इसको लिखेंगे कैसे, देखो तो यहां पर देखो, यहां पर डाले पहला नंबर, तो पहला का उत्तर क्या बच्चों, ऑप्शन नंबर ए आया है, तो यहां पर डालो ए, और उस ऑप्शन का जो ऑप्शन नंबर ए है उसका उत्तर क्या है सर, ऋण एक है। क्या बच्चों, ऋण एक है। इस तरह से आप लिख सकते हो। अगर यहां पर ये ए को लिखना आप भूल जाओगे तब भी आपका उत्तर सही कहलाएगा, या फिर आप इसको लिखना भूल जाओगे, अगर इसको लिखना भूल जाओगे तब भी आपका सही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए डाल दिए तब भी सही है, अगर इसको बस लिख दिए तब भी सही है, दोनों को लिख दिए तब भी ज्यादा अच्छे तरीके से सही है। अब मान लो कि दूसरा नंबर का, दूसरा नंबर को कैसे सॉल्व करेंगे, फिर से जाएंगे रफ में और उसको सॉल्व करेंगे। दो तुल्य अनुपातों का संबंध है भैया, मैं क्वेश्चन करवाया हुआ था कि दो तुल्य अनुपातों का संबंध सर ये होता है समानुपात, ऑप्शन नंबर ए आ जाएगा, तो इसको लिखेंगे option number A. Option number A में क्या दिया था बच्चों, समानुपात, तो यहां पर लिख देना है समानुपात, समानुपात। इस तरह से आप रिप्रेजेंट करने वाले हो। फिर यहां पर आएगा तीसरा नंबर का आंसर, चौथा नंबर का आंसर, और ये आने वाला है पांचवा नंबर। बिल्कुल एक एक लाइन छोड़कर लिखना, अच्छा दिखना चाहिए, एकदम सीधे में लिखना, जबरदस्त तरीके से, जबरदस्त राइटिंग बनाना, चेक करने वाले को मजा आ जाना चाहिए कि भैया मैं तो Abhipsa का स्टूडेंट के कॉपी चेक कर रहा हूं, पूरा में पूरा नंबर देने वाला, ठीक है बच्चों। इस तरह से आपका रिप्रेजेंट करने का तरीका होना चाहिए, एक एक लाइन छोड़कर एकदम राइटिंग बनाकर, काट छाट बिल्कुल नहीं करना है। अगर गलती हो जाता है, अगर मान लो ये गलती हो गया तो एक लाइन ऐसे काट देना बस, गोदा गादी नहीं करना भाई, गोदा गादी नहीं करना है। कई बच्चे क्या है, इसको ऐसा गज घसीटते रहते हैं, ऐसा करना ही नहीं भैया, एक लाइन से काटो ना यार, एक लाइन से काटो ना यार अपने उत्तर पुस्तिका के बस। फिर अगला जो उत्तर आएगा उसको यहां पर चिपका दो, क्या दिक्कत है, गोदा गादी बिल्कुल नहीं करना है। अगर गलती हो गई तो एक लाइन से उसको काटो, फिर कहानी खत्म करो। तो इस तरह से आपको लिखने का तरीका होना चाहिए। बाकी क्वेश्चन को मैं नहीं बताऊंगा, क्यों नहीं बताऊंगा भैया, क्योंकि हर एक क्वेश्चन को तो यार मैंने मिशन 2023 के अंतर्गत करवाया हुआ है। बस मैं आपको यहां पर लिखने का फॉर्मेट, लिखने का तरीका बताने वाला हूं जबरदस्त तरीके से, ठीक है। चलो बिल्कुल स्क्रीनशॉट ले लो, स्क्रीनशॉट ले लो, स्क्रीनशॉट नहीं भी लोगे तो इसका पीडीएफ के फॉर्म में आपको मिल जाएगा आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहां से जाकर भी डाउनलोड कर सकते हो। स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो कोई भी दिक्कत नहीं है, बिल्कुल ले सकते हो, ठीक है। अगर मैं आप लोगों से पूछूं बच्चों कि यहां पर सर प्रश्न क्रमांक तीन का आंसर क्या होगा, वह चतुर्थांश जिसमें बिंदु के दोनों निर्देशांक ऋणात्मक होते हैं, कौन से चतुर्थांश में होते हैं? तो बच्चों यहां पर बिंदु के निर्देशांक को बोला गया कि दोनों ऋणात्मक में, तो कोई भी बिंदु है, मान ले कि बिंदु ए दिया गया जिसके दोनों जो निर्देशांक है वो ऋण ऋण है, चलो यहां पर ऋण एक दिया है और ऋण एक दिया गया है, दो हमें यहां पर ऋणात्मक निर्देशांक दिए गए। अब इसको ग्राफ में कैसे प्रदर्शित करेंगे, फटाफट फटाफट ये हमारा ग्राफ हुआ सर, ग्राफ हुआ, ये ऋणात्मक धन का एक होता है, ये ऋण का एक ऊपर तरफ धन का वाय और यहां पर ऋण का वाय होता है, बिल्कुल।
तो यहाँ पर x का जो मान है वो ऋण का एक है, तो ऋण का एक हमारा यहाँ पर आता है। फिर यहाँ पर y का मान भी ऋण का एक है और ऋण का एक कहाँ पर आता है बच्चों, यहाँ पर आता है। दोनों को ऐसे मिलाएंगे तो कौन सा, ये पहला चतुर्थांश, ये दूसरा चतुर्थांश, सर ये होता है तीसरा चतुर्थांश, सर ये होता है चौथा चतुर्थांश। हमें जो बिंदु मिला यहाँ पर मिला है, तो कौन से चतुर्थांश, तो ऑप्शन नंबर सी तृतीय चतुर्थांश। तो इसको लिखोगे कैसे, तो यहाँ पर डालोगे ऑप्शन सी को। फिर सी ऑप्शन में क्या दिया था बच्चों, सी में दिया था तृतीय। इस तरह से चेक करने वाले देखेगा पहला का ऑप्शन सही है, दूसरा, तीसरा, चौथा और ये पांचवा, बिल्कुल आपको पांच में से पांच नंबर यहां पर मिलने वाला है। इस तरह से, इस तरह से आपको रिप्रेजेंट करना है, जबरदस्त तरीके से लिखना है, ठीक है। चलिए सर खंड अ के बारे में बता दिया, खंड ब के बारे में कब बताओगे, आज ही बताने वाला हूं, आज ही सब चीज आज ही बताने वाला हूं। देखो तो ये हो चुका खंड ब आ चुका, पिटारा खुल चुका, एक गुना पांच यानी कि एक एक क्वेश्चन, एक एक क्वेश्चन पांच पांच नंबर के नहीं होने वाला है, तो पांच प्रश्न पांच नंबर के लिए। खंड ब में क्या बोला है, सत्य या फिर असत्य बताना है, कथन को पढ़ना है, समझना है और सॉल्व करना है कि जो स्टेटमेंट लिखा गया, जो कथन लिखा गया वह सत्य है कि नहीं। अब इसका आंसर कैसे लिखेंगे, देखो ये तो हुआ आपका क्वेश्चन। अब आंसर शीट के लिए क्या करोगे, सबसे पहले आप अगर दूसरे पेज से लिखना स्टार्ट करते हो तो आप क्या करोगे, यहां पर बनाओगे मार्जिन। सर मार्जिन खींच देंगे, कोई दिक्कत नहीं होगी, मार्जिन तो खींच देंगे सर, ये मार्जिन हम अच्छे अच्छे से बना दिए। अब यहां पर देखो हम किसका उत्तर देने जा रहे हैं सर, हम उत्तर देने जा रहे हैं प्रश्न क्रमांक एक का, और वो खंड ब होने वाला है। तो इसको लिखेंगे कैसे भैया, तो लिखेंगे कैसे, यहां पर चिपकाओ ना उत्तर, उत्तर क्रमांक, उत्तर क्रमांक, उत्तर क्रमांक सर ये था एक, और ये है ना खंड ब का है, क्या है, खंड ब का है, तो चिपका दो खंड ब। उसके बाद भैया एक लाइन ऐसे ड्रॉ कर दो ना, दिखा दो एग्जामिनर को कि यहां पर आप उत्तर क्रमांक पहला का खंड ब को सॉल्व कर रहे हो, बिल्कुल ऐसा। अब देखो पहला क्वेश्चन को पढ़ो, द्विघाती बहुपदों के अधिकतम दो शून्यक होते हैं, बिल्कुल सही जवाब होने वाला है सर, द्विघाती बहुपदों के अधिकतम दो शून्यक ही होते हैं। जाइए यूट्यूब सीरीज के अंतर्गत वहां पर आप जाकर जो प्लेलिस्ट बनी हुई है कक्षा दसवीं विषय गणित का, तो पहला ही अध्याय आपका बहुपद, बहुपद का फर्स्ट वीडियो जहां पर मैंने आपको ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन को बताया हुआ था, वहीं पर इसको डिस्कशन किया है कि द्विघाती बहुपदों के अधिकतम दो ही क्या होते हैं सर, शून्यक होते हैं, दो ही शून्यक होते हैं, ठीक है बच्चों। चलो अब देखो यहां पर इसका आंसर कैसे लिखेंगे। देखो तो यह पहला का उत्तर सर हमें दिया गया कि कथन जो है सत्य है, पूर्णतः सत्य है, तो यहां पर डालोगे एक नंबर, क्या डाला सर, एक नंबर डाला। उसके बाद क्या लिखोगे, बस चिपका दो सत्य कि दिया गया कथन भैया सत्य है। पूरा कथन लिखने के बाद ये कई बच्चे क्या करते हैं, पूरा कथन लिखने के बाद इसके बगल में डैश में करके सत्य ऐसा करके लिखते हैं। भैया क्वेश्चन को नहीं उतारना है, चेक करने वाले के पास ऑलरेडी क्वेश्चन पेपर रहता ही है, वो क्वेश्चन पेपर को देख देख कर ही चेक करता है, तो आप क्वेश्चन को उतार क्यों रहे हो भैया, उतार क्यों रहे हो? तीन घंटे का पेपर है, तीन दिन का पेपर नहीं है। क्वेश्चन को बिल्कुल नहीं उतारना है, क्वेश्चन को पढ़ना है। क्वेश्चन पेपर एग्जामिनर के पास होने वाला, चेकर के पास होने वाला है। तो ये ऐसा नहीं करना है क्वेश्चन को उतार लिए फिर साइड में डैश करके सत्य लिख रहे हो, ये गलत तरीका है। ये ऐसा रिप्रेजेंट करोगे भैया क्वेश्चन को नहीं उतारना है।
अब मान लो कि सेकंड नंबर का हमें आंसर देना है, तो यहां पर डालो सेकंड नंबर, ठीक है। चलो इसका भी जवाब मैं दे देता हूं। आवर्ती खाता में बचत खाता की तुलना अधिक ब्याज मिलता है। ऑब्वियसली आवर्ती खाता में बचत खाता की तुलना अधिक ब्याज मिलता है, कई बार मैंने चिक चिक कर बताया होता है, तो यह कथन भी सत्य है। तो यहां पर बस आपको लिखना है सत्य, क्या लिखना है? सत्य। फिर तीसरा का आंसर, फिर चौथा का आंसर, फिर आप लिखोगे पांचवा का आंसर। सब आंसर को आप ऐसे लिखने वाले हो, चाहे वो कथन सत्य हो या फिर असत्य हो, ऐसे रिप्रेजेंट करोगे। बिल्कुल आपको एक एक लाइन छोड़ छोड़ कर लिखना है, जबरदस्त तरीके से, बेहतरीन तरीके से, ठीक है। चलो तो इस तरह से हम खंड ब का भी जवाब दे चुके हैं। खंड स की ओर बढ़ना चाहेंगे और ये खंड स आ चुका है जहां पर रिक्त स्थानों की पूर्ति करना है, ठीक है। अब ये एक गुना पांच यानी कि पांच प्रश्न है, प्रत्येक प्रश्न एक एक नंबर का है, तो टोटल पांच नंबर का हुआ। अब इसका आंसर कैसे लिखेंगे? कई बच्चे क्या करते हैं, कई बच्चे क्या करते हैं, पूरा क्वेश्चन को उतारते हैं कि मान लो कि बारह और छह का तृतीय अनुपाती तीन आया, बारह और छह का तृतीय अनुपाती तीन आया, तो पहले क्वेश्चन को उतारेगा, फिर यहां पर, यहां पर, यहां पर ब्लैंक में क्या करेगा, तीन को छाप देगा। भैया क्वेश्चन को उतारना ही नहीं है, तो सर लिखेंगे कैसे, लिखेंगे कैसे, फटाफट दो मार्जिन इधर खींचो। अगर आपने नए पेज से सॉल्व करना स्टार्ट किया तो, नया पेज से सॉल्व करना स्टार्ट किया तो ऐसे मार्जिन खींचो, ठीक है। उसके बाद क्या करोगे, यहां पर लिखो उत्तर क्रमांक, उत्तर क्रमांक सर हम दे रहे हैं एक का जवाब, उत्तर क्रमांक सर ये हुआ एक, ठीक है, ये एक हुआ और ये खंड स का उत्तर होने वाला है, बिल्कुल चिपकाओ यहां पर खंड सा। फिर क्या करोगे, एक लाइन यहां से ऐसे लाइन ड्रॉ कर दो जबरदस्त तरीके से कि दिखा दो भैया, कि दिखा दो यहां पर आप फर्स्ट का आंसर देने वाले हो खंड स का। उसके बाद डालो यहां पर एक नंबर। अब मान लो कि बारह और छह का तृतीय अनुपाती आपने सॉल्व किया, रफ में जाकर सॉल्व किया, सर यहां पर आया तीन, तो बस आपको लिखना तीन। दूसरे नंबर का आप यहां पर आंसर लिखोगे, यदि किसी बिंदु के निर्देशांक आठ शून्य हो तो यह बिंदु कौन से अक्ष पर स्थित होता है बच्चों, धनात्मक एक्स अक्ष पर स्थित होता है। धनात्मक एक्स, हर चीजों को आपने पढ़ा हुआ, हर चीज को धनात्मक एक्स अक्ष, तो यहां पर बस आपको लिखना है सर धनात्मक एक्स अक्ष, धनात्मक एक अक्ष में स्थित होता है, बिल्कुल ये आपका आंसर होने वाला है। फिर आप यहां पर तीसरा नंबर डालोगे, इसका आंसर यहां पर लिखोगे, चौथा नंबर का आंसर यहां पर लिखोगे, सर पांचवा नंबर का आंसर हम यहां पर लिखेंगे, बिल्कुल लिख दो। इस तरह से आप रिप्रेजेंट करने वाले हो। तो ठीक है बच्चों, प्रश्न क्रमांक पहले को हमने सॉल्व करने का तरीका सर समझ लिया। इसको बेसिकली हम कहां पर सॉल्व करते हैं, रफ में सॉल्व करते हैं। जो आंसर आता है, आंसर आता है उसको हम लिखते हैं यहां पर, ठीक है। चलो अब चलते हैं अपने प्रश्न क्रमांक दो की ओर। प्रश्न क्रमांक दो की ओर, प्रश्न क्रमांक दो से लेकर छह तक यहां पर बच्चों ये प्रत्येक जो प्रश्न होते हैं, पांच जो प्रश्न होते हैं वो दो दो नंबर के लिए होते हैं। अब यहां पर क्वेश्चन को ना इसी जगह जहां पर इसको सॉल्व करने वाले उत्तर क्रमांक लिखा है उसी जगह उसको सॉल्व करना होता है। अगर मान लो कि पहले नंबर के क्वेश्चन को आप सॉल्व कर रहे हो, क्या दिया था कि जांचिए कि क्या g of x p of x का एक गुणनखंड है। यदि g of x is equal to x minus one, p of x is equal to x cube plus five x square minus five x plus one है। ठीक है बच्चों, जांचना। देखो इस क्वेश्चन को मैंने करा दिया, मैं एक भी क्वेश्चन का आंसर अब नहीं बताने वाला, बस लिखने का तरीका देखो।
मान लो कि आप इस क्वेश्चन को नए पेज में सॉल्व कर रहे हो तो पहले तो खींचो मार्जिन, जबरदस्त तरीके से मार्जिन खींचो फटाफट, मार्जिन खींच लिए सर। उसके बाद क्या करेंगे, उसके बाद क्या करेंगे भैया, लिखेंगे आंसर लिखेंगे। कैसे लिखेंगे सर, तो हम यहाँ पर प्रश्न क्रमांक दो का उत्तर देने जा रहे हैं, तो यहाँ पर लिखो उत्तर क्रमांक दो। उत्तर क्रमांक सर हमने लिखा हुआ दो लिखा हुआ है। फिर एक लाइन ऐसे बना दो, एक लाइन ऐसे बना दो, बिल्कुल सर बना दिया। उसके बाद अब इस क्वेश्चन को सर लिखने का फॉर्मेट क्या होता है, देखो यहाँ पर इस प्रकार के क्वेश्चन है, प्रत्येक प्रकार के क्वेश्चन में जो डिस्क्रिप्टिव टाइप के क्वेश्चन है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को हटा देते हैं तो कौन सा क्वेश्चन बनता है, डिस्क्रिप्टिव टाइप का क्वेश्चन, व्याख्यात्मक जिसे प्रश्न कहते हैं। हर एक प्रश्न में कोशिश करो कि जो दिया है उसको पहले लिख लो। तो यहां पर हमें दो बहुपद दिए गए, उसको पहले हम यहां पर उतारेंगे। कैसे करके देखो, यह आपका आंसर शीट हुआ, तो यहां पर बगल में पहले आप लिखोगे दिया है, दिया है, ठीक है, दिया है करके ऐसे लिखोगे। तो क्या दिया है उसको नीचे लाइन में लिख लो, g of x is equal to, g of x is equal to sir हमें दिया हुआ एक्स माइनस वन दिया हुआ है, फिर हमें एक और दिया गया p of x is equal to, p of x is equal to sir ये दिया गया एक्स क्यूब प्लस का फाइव एक्स स्क्वायर माइनस का फाइव एक्स था, माइनस का फाइव एक्स प्लस वन था। ये हमें यहां पर क्या करना बच्चों, हमें दो यहां पर एक्चुअली बहुपद दिए गए, ठीक है। ये तीन लाइन आपका काम हो चुका, जो क्वेश्चन दिया उसी को मैंने छाप दिया। अब तो यहां पर बच्चों में करना क्या है, गुणन खंडन पता करना है, ठीक, ठीक है, जांचना है कि g of x p of x का गुणनखंड है कि नहीं। तो यहां पर अब इसको सॉल्व करोगे कैसे, तो इसको आप सॉल्व करोगे, यहां पर आप ऐसे सॉल्व करोगे। मैं इसको हल करने का तरीका नहीं बताऊंगा, बस तरीका एक्चुअली मैं तरीका बता रहा हूं, इसको हल कैसे करते हैं इसको मैंने यूट्यूब सीरीज के अंतर्गत बताया हुआ है, बिल्कुल जाकर देख लो। खैर ये आपको क्वेश्चन आता भी होगा। ये इस तरह से आप रिप्रेजेंट करोगे, इस तरह से। अब मान लो कि आपने इसको सॉल्व किया और आता है कि g of x p of x का गुणनखंड है, तो लास्ट लाइन में आंसर को लिखना बहुत इंपॉर्टेंट है। मान लो कि g of x p of x का एक गुणनखंड है, तो लास्ट लाइन में अपने उत्तर को लिखोगे कैसे, अतः, अतः करके लिखोगे। हर एक क्वेश्चन में लिखने की कोशिश करना, ठीक है। अतः g of x comma p of x का एक गुणनखंड है, एक गुणनखंड है। ये आपका रिप्रेजेंट करने का तरीका होना चाहिए। यहां पर लिख दो एंस, क्या लिख दो, एंस करके लिख दो, बिल्कुल ये हमारा आंसर हो जाएगा। दो में दो नंबर देने से कोई भी माइका लाल आपको नहीं रोक सकता। दो में दो नंबर आपको मिलने वाला, इस तरह से आप लिखोगे। पहले जो दिया है उसको छापो, फिर इसको बीच में हल करो, जो आंसर आ जाएगा उसको लास्ट लाइन में लिख दो। अगर यही की जगह g of x p of x का एक गुणनखंड नहीं होता तो गुणनखंड नहीं है करके लिखते। इस तरह से बाकी क्वेश्चन का भी आप स्क्रीनशॉट ले लो। प्रश्न क्रमांक दो से लेकर छह तक कितने कितने दो दो नंबर के लिए पूछा जाता है। अब बढ़ेंगे आगे, अब हम पहुंच चुके हैं यहां पर अगले खंड की ओर, जहां पर प्रश्न क्रमांक सात से लेकर प्रश्न क्रमांक दस तक, यानी कि चार क्वेश्चन तीन नंबर के लिए पूछे जाते हैं। ठीक है बच्चों, तो यहाँ पर भी क्या करोगे, जो जो क्वेश्चन पहले दिया गया उसको लिखोगे। उसके बाद यदि यहाँ पर पूछ लेंगे कि एक का मान ज्ञात करना है, तो पहली बात क्या करोगे, सर हमें यहाँ पर दिया है करके लिखोगे, दिया है करके लिखोगे। उसके बाद मान ज्ञात करना है, एक का मान ज्ञात करना है ऐसा लिख दोगे, एक का मान ज्ञात करना है, मान ज्ञात करना है हमें एक का मान ज्ञात करना है ऐसा करके लिख दोगे। ठीक है, उसके बाद जो आंसर, जो एक्स का मान प्राप्त होगा उसको अतः करके लास्ट लाइन में आपको छाप देना है। तो बिल्कुल बच्चों इसको स्क्रीनशॉट ले लो, स्क्रीनशॉट ले लो। ठीक है, चलिए एक भी क्वेश्चन को उतारना नहीं है, क्वेश्चन को उतारना नहीं है, सीधा सीधा आपको सॉल्यूशन उसको लिखना है, हल उसको लिखना रहेगा। ठीक है, चलिए तो यहाँ पर तीन नंबर वाले क्वेश्चन के बारे में बात कर लिए। अब हम बढ़ते हैं आगे। अब ये आ चुका चार नंबर वाला क्वेश्चन, और चार नंबर वाला जो क्वेश्चन होता है बच्चों ये अथवा वाले होते हैं, अथवा वाले होते हैं। तो फायदा क्या मिलने वाला है सर, यहाँ पर दो क्वेश्चन देंगे, किसी एक का आंसर देना है हमें, या तो ऊपर वाले का या फिर नीचे वाले का। ठीक है बच्चों, अगर ऊपर वाला नहीं बनता तो कोई दिक्कत नहीं है, नीचे वाले को सॉल्व करो, अगर नीचे वाला नहीं बन रहा तो ऊपर वाले को सॉल्व करो। अगर दोनों आता है तो भैया दोनों आता तब भी आपको एक ही को सॉल्व करना है, एक ही को सॉल्व करना है, एक में ही आपको नंबर मिलने वाला है। दोनों को हल करोगे तो भी एक को देखने वाला है, अगर एक को भी हल करोगे तो एक आपको चार नंबर ही मिलने वाला है। तो ज्यादा सॉल्व कर देंगे करके भैया होशियारी नहीं दिखाना है, टाइम की बचत करना है, एक ही क्वेश्चन को सॉल्व करना है। अब यहां पर देख रहा है आपको कि प्रश्न क्रमांक ग्यारह जो है वो चार नंबर के लिए पूछा गया था। ठीक है बच्चों, तो यह पहला प्रश्न और इसके नीचे में जस्ट अथवा करके नीचे में प्रश्न दिया गया है। अब यहां पर इसका आंसर लिखो या फिर इसका आंसर लिखो, तो ठीक है। अब इसको लिखने का सब तरीका क्या होगा, तो उत्तर क्रमांक ग्यारह का आंसर आप देने जा रहे हो, तो पहली बात तो यहां पर आप खींचो मार्जिन। सर मार्जिन खींच दिया, नए पेज से बनाओगे तो आपने मार्जिन खींच दिया। अब तो यहां पर अब लिखोगे उत्तर क्रमांक, ठीक है सर हम उत्तर क्रमांक का, उत्तर क्रमांक ग्यारह का प्रश्न क्रमांक ग्यारह का उत्तर देने जा रहे हैं, तो उत्तर क्रमांक यहां पर चिपकाओगे ग्यारह, क्या चिपका दिया सर, ग्यारह चिपका दिया। ठीक है, अब देखो यहां पर अगर मान लो कि आप प्रश्न क्रमांक 11 के ऊपर वाले क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे हो तो क्या लिखोगे, उत्तर क्रमांक 11। अगर मान लो कि आपको इसका आंसर नहीं आता है, आपको इस क्वेश्चन का आंसर आता है, तो यहां पर यह अथवा में दिया था, तो उत्तर क्रमांक 11, फिर यहां पर चिपकाओ आप अथवा, क्या चिपकाओगे सर, अथवा लिख देंगे, ताकि चेक करने वाले को पता चले कि आप ऊपर वाले क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे हो कि नीचे वाले क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे हो। अथवा लिख दिया मतलब कि वो नीचे वाले क्वेश्चन को दिखने वाला है, नीचे वाले क्वेश्चन को देखने वाला है, इसको सही करने वाला है। तो इस तरह से आप इसको सॉल्व करोगे। अब इसको कैसे हल करते हैं ये आपको अच्छे से आता है। मिशन 2023 बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आपने हर एक चीजों को देखा हुआ है।
इसी प्रकार से देख लो प्रश्न क्रमांक बारह, यहाँ पर भी दो प्रश्न है। पहला ऊपर में एक प्रश्न दिया गया अथवा करके एक और प्रश्न दिया गया पाइथागोरस प्रमेय। ठीक है बच्चों, तो पाइथागोरस प्रमेय को लिखिए एवं सिद्ध कीजिए। ये दो प्रश्न हो गए, दोनों में से किसी एक का ही आपको आंसर देना है। प्रश्न क्रमांक तेरह, प्रश्न क्रमांक तेरह भी दो प्रश्न दिए गए हैं, दोनों में से किसी एक का ही आंसर आपको लिखना है। और प्रश्न क्रमांक चौदह भी ये दो प्रश्न दिए गए हैं। बिल्कुल छाप डालो इसको, स्क्रीनशॉट ले डालो, स्क्रीनशॉट ले लो। ठीक है बच्चों, तो प्रश्न क्रमांक चौदह तक ये सर चार नंबर के लिए होते हैं। चारों क्वेश्चन में, चारों क्वेश्चन में ऑब्जेक्ट क्या होते हैं, ऑप्शन होते हैं। क्या होते हैं, ऑप्शन होते हैं। ऊपर का आंसर देना या फिर हमको नीचे का आंसर देना है। तो हमने चौदह तक के बात कर ली, अब आगे बढ़ते हैं पांच नंबर वाले क्वेश्चन की ओर। तो चलिए बच्चों अब चलते हैं पांच नंबर वाले क्वेश्चन की ओर। और ये पांच नंबर वाला क्वेश्चन जो है आपका प्रश्न क्रमांक पंद्रह से स्टार्ट होता है। प्रश्न क्रमांक पंद्रह और ये सोलह, ये दोनों जो प्रश्न होते हैं वो पांच पांच नंबर के लिए होते हैं और प्रत्येक प्रश्न ऑप्शनल रहते हैं। किसी एक का आपको आंसर देना, दो प्रश्न रह गए, एक का आपको आंसर देना है। तो प्रश्न क्रमांक पंद्रह में आपको दो प्रश्न दिख रहे होंगे, आपको इसका आंसर आता है तो इसको देना है, इसका आंसर आता है तो आपको इसका आंसर लिखना है। अगर इसका आता है तो कैसे लिखोगे, प्रश्न क्रमांक, उत्तर क्रमांक पंद्रह फिर लिखोगे अथवा करके लिखोगे, ताकि चेकर को पता चले कि आप अथवा का आंसर दे रहे हो। ठीक है बच्चों, इस तरह से आप करने वाले हो। ठीक है, चलिए तो प्रश्न क्रमांक पंद्रह का स्क्रीनशॉट ले लो और प्रश्न क्रमांक सोलह, यहां पर आपको प्रश्न क्रमांक सोलह दिख रहा है, यहां पर भी आपको दो प्रश्न दिखेंगे। सर ये तो एक ही प्रश्न जैसे लग रहा है ना, तो यहां पर देखो बच्चों चिपका हुआ छोटा सा अथवा लिखा हुआ है, ये ऊपर वाला एक क्वेश्चन हुआ जो कि आवर्ती जमा खाता से संबंधित है और यहां पर ये नीचे वाला आयकर की गणना से संबंधित है। तो बच्चों मैंने अंतिम प्रहार वाले क्लास में आपको बताया था, जब मैं इस अध्याय के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में बताया था कि हमेशा आपको एक क्वेश्चन जो है पूछा जाएगा वो आयकर की गणना से संबंधित, और एक जो क्वेश्चन रहेगा वो सावधि जमा से हो सकता है या फिर आवर्ती जमा से हो सकता है। तो आपको बहुत ज्यादा प्रैक्टिस करना है वो आवर्ती जमा खाता और सावधि जमा खाता में है, क्योंकि वो क्वेश्चन जो है छोटा बनता है, डेढ़ से दो पेज में आप इसको इजीली सॉल्व कर लोगे, जबकि आयकर की गणना करना आप भिड़े तो पंद्रह मिनट आपका समय ले लेगा। दोनों में सेम नंबर मिलते भैया, तो हम छोटा वालों को बनाकर जो सरल तरीके से बन जाए उसको पहले सॉल्व करेंगे ना। ये आयकर की गणना करना अगर आप भिड़ गए तो बहुत टाइम लग जाएगा। लेकिन ऐसा नहीं करना कि आयकर की गणना करना कि सर हम छोड़ ही दें, इसको बिना पढ़े भी तो चल जा सकते हैं करके ना। लेकिन बच्चों अगर मान लो कि दोनों क्वेश्चन जो है आयकर की गणना करने से संबंधित आगे, तब के केस में कैसे करोगे, आपको आना चाहिए। मैं बोल रहा हूं कि आपको आना चाहिए, लेकिन अगर दोनों आ गया आयकर की गणना करना और आवर्ती जमा खाता से भी क्वेश्चन आ गया, तो पहले आप क्या करोगे, आवर्ती जमा खाते को सॉल्व कर लोगे। अगर आयकर की गणना करना दोनों में आ गया तब कैसे करोगे, आपको आयकर की गणना करना ही पड़ेगा। तो आपको सीखना है, लेकिन सेकेंड प्रायोरिटी देना उसको, सेकेंड, सेकेंड नंबर में उसको सॉल्व करना है। अगर नहीं आया, अगर नहीं आया आवर्ती जमा खाता और सावधि जमा खाता, तब के केस में आपको आयकर की गणना करना है, अदरवाइज भैया बहुत लंबा चौड़ा हो जाएगा, आपको टाइम की बचत करना है। ठीक है, चलिए तो सर प्रश्न क्रमांक 15 और 16 ये दोनों पांच पांच नंबर के लिए होता है, दोनों अथवा होता है, इसको अच्छे से हम सॉल्व कर लेंगे। आगे बढ़ेंगे छह नंबर वाले क्वेश्चन की ओर, और छह नंबर वाला जो क्वेश्चन होता है वो प्रश्न क्रमांक 17 और 18 होता है। प्रश्न क्रमांक 17 देख लीजिए, ये आपका अध्याय 2 से है जो मैंने आपको यूट्यूब सीरीज के अंतर्गत मिशन 2023 में करवा कर रखा हुआ है। और अंतिम प्रहार में भी इसी क्वेश्चन को मैंने बोला था कि इस क्वेश्चन को आपको हर हाल में प्रैक्टिस करना है। 6 नंबर के लिए क्वेश्चन पूछा गया था, तीन से चार, तीन से चार पेज में बनने वाला क्वेश्चन है, थोड़ा सा लेंदी बनता है, 10 मिनट इसको लग जाता सॉल्व करने के लिए, 10 मिनट, ठीक है। प्रैक्टिस करोगे तो कम भी लग जाता है, लेकिन इसको मान के चलो कि 10 मिनट आपको लगने वाला है, ठीक है बच्चों। तो ये क्वेश्चन हो गया, और ये क्वेश्चन जो कि आपका समांतर श्रेणी से लिया गया है, किसी एक क्वेश्चन को आपको देना है, ये भी मैंने आपको अंतिम प्रहार में बताया हुआ था और यूट्यूब सीरीज के अंतर्गत मिशन 2023 में इस क्वेश्चन को मैंने आपको सॉल्व करने का तरीका भी बताया हुआ था, ठीक है। आप इसको अच्छे से देख लेना, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं लास्ट क्वेश्चन की ओर, और ये रहा लास्ट क्वेश्चन, प्रश्न क्रमांक 18। पहला, पहला जो क्वेश्चन है प्रश्न क्रमांक 18 का, यहां पर देखो ये सर त्रिकोणमिति अध्याय से संबंधित है, ये अध्याय 9 का है आपका, त्रिकोणमिति समीकरण एवं सर्वसमिकाय का। इस क्वेश्चन को मैंने अंतिम प्रहार में भी बताया हुआ था और मिशन 2023 में भी मैंने इस क्वेश्चन को बताया हुआ था। अंतिम प्रहार में मात्र क्वेश्चन था, इसका सॉल्यूशन आपको कहां मिलेगा सर, ये मिलेगा मिशन 2023 में। और लास्ट क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन यहां पर देख लो, ये भी क्वेश्चन मैंने आपको मिशन 2023 के अंतर्गत करवा कर रखा हुआ है। एक क्वेश्चन बाहर से नहीं है, एक भी क्वेश्चन बाहर से नहीं आने वाला। अगर मिशन 2023 के अंतर्गत जितने क्वेश्चन मैंने करवाए हो, जितने चैप्टर के क्वेश्चन करवाए हुए हैं, हर एक क्वेश्चन को आपने अगर सॉल्व कर लिया है तो 75 में से 75 नंबर लाने के लिए दुनिया की कोई भी ताकत आपको नहीं रोक सकती है। जरूरत है तो बस दृढ़ संकल्प और कठिन मेहनत की, जो कि आपने इतने दिनों तक करते हुए आया हुआ है। अगर बच्चों बिल्कुल आपने ईमानदारी पूर्वक मेहनत किया है तो इसका रिजल्ट आपको मिलने वाला है, आपको अच्छे से मिलने वाला आपका रिजल्ट फल मिलने वाला, ठीक है। तो आज की इस क्लास को हम यहीं पर खत्म करते हैं। ये आपके 18 क्वेश्चन हो चुके। एक विशेष बात और ध्यान रखिए कि ये जो 18 का 18 क्वेश्चन है ना, आपको 3 घंटे में सॉल्व करना है, 3 घंटे में सॉल्व करना है। इसके लिए आपको चाहिए प्रैक्टिस। क्या चाहिए? प्रैक्टिस चाहिए। इतना प्रैक्टिस कर लेना है कि 3 घंटा बहुत ज्यादा लगे, आप इसको 2.5 घंटे में ही उखाड़ फेंक दो, 2.5 घंटे में पेपर का काम तमाम कर दो। तो बच्चों अंतिम प्रहार का ये अंतिम वीडियो था, अंतिम प्रहार का आज ये अंतिम वीडियो हो चुका। लेक्चर नंबर 9 में हमने, हमने क्या किया, सैंपल पेपर 2 को डिस्कशन कर लिया है, कैसे लिखना है, इसके सॉल्यूशन के लिए आपको कहां जाना है, कैसे देखना है, सारी चीजों के बारे में मैंने आपको डिस्कशन करा दिया। अगर फिर भी आपके दिमाग में कुछ भी डाउट चल रहा होगा, किसी भी तरह के क्वेश्चन आपके दिमाग में आ रहा होगा, तो क्वेश्चन को दिमाग से निकालो, कमेंट बॉक्स में डालो। उसको कहां डालो, कमेंट बॉक्स में डालो, और उसको मैं पढ़कर आपके दिमाग को एकदम शांत कर दूंगा। कोई भी क्वेश्चन आपका डाउट जो रहेगा उसको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है, हर एक क्वेश्चन का आपको आंसर मिलने वाला है, ठीक है। तो चलिए आज के इस क्लास को यहीं पर खत्म करते हैं। बच्चों आराम से पढ़ना है, एकदम कोई भी हड़बड़ नहीं करना है, हर एक क्वेश्चन को एकदम आराम से शांति से पढ़ना है, बिल्कुल घबराना नहीं है, घबराना नहीं है, एकदम शांति बना कर रखना, मजे से पढ़ना, मजे से क्वेश्चन पेपर को देखना है और मजे से आंसर लिखना है, जबरदस्त तरीके से लिखना है, बिल्कुल भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। आपने हर चीजों को पढ़ा हुआ है, जाकर सीधा एग्जामिनर को चैलेंज कर देना कि पूछ जहां से तेरे को क्वेश्चन पूछना है, मेरे को हर चीज आता है, मैंने हर चीज पढ़ा हुआ है, हर चीज पढ़ा हुआ है। इसी आत्मविश्वास के साथ जब आप अपने एग्जाम हॉल में जाओगे तो हर एक क्वेश्चन का आप आंसर दे पाओगे, बस घबराना नहीं है। तो बच्चों कल के, कल के आपकी परीक्षा के लिए अभी से मैं बोल देता हूं ऑल द बेस्ट, बिल्कुल अच्छे से पेपर दिलाना है, पेपर के खोपड़ी में कर देना है छेद, बिल्कुल आपको पचहत्तर में पचहत्तर नंबर लाना है, अपने यहां पर अपने माँ बाप का अपना नाम रोशन करना है, अपने समाज का नाम रोशन करना है और अपने राष्ट्र का नाम रोशन करना है टॉप करके, ठीक है। तो चलिए आज की इस क्लास को यहीं पर ओवर करेंगे, तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच।